Hello friends, Assalamualaikum, Welcome back to my YouTube channel आज मैं आप सब के साथ suit collection लेकर आ गई हूँ जो कि बहुत ही प्यारा ये suit है आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से दिखाने की कोसिस किया मैंने इसे offline purchase किया है इसलिए मैं इसके link को नहीं दे पाऊंगी ये बहुत heavy work में है और इसका फेवरिक organza है आप देख सकते हैं इसके look को ये camera में catch नहीं हो पारा है लेकिन real में ये बहुत प्यारा है इसके suit पे ज़्यादा heavy work है तो अगर आप भी party wear कुछ अच्छा सा look दे कर पहनना चाहते हैं तो इस suit को आप purchase कर सकते हैं पास के market में एजली मिल जाएगा ये बिल्कुल new design में निकला हुआ है और आजकल market में बहुत ज़्यादा ये मिल रहा है और देखने में भी बहुत प्यारा लग रहा है इसके price को मैंने screen पे mention कर दिया है आप वहां से देख सकते हैं इसका सलवार का fabric 2.5 मीटर है और lining का fabric दिया हुआ है वो 2 मीटर है lining का कपड़ा भी बहुत बेश्ट है और जो इसका सलवार का कपड़ा है वो भी बहुत ज़्यादा बेश्ट है stitch होने के बाद से इसका look बहुत प्यारा होने वाला है तो bottom में आप चाहें तो paint या सरारा कुछ भी stitch कर सकते हैं इसके दुपट्टे की length भी 2.5 मीटर है दुपट्टा बहुत अच्छे से इसे work किया गया है इसका जो किनारे का border है बहुत finishing के साथ इस पे work किया गया है और इस पे छोटे छोटे stone भी लगे हुए है जिससे इसका look और भी प्यारा लग रहा है जरी और रेसम का इस पे work है इस पे ज्यादा रेसम का work है जरी mix किया हुआ है बीच बीच में इसमे stone भी लगाया हुआ है आप देख सकते हैं मैंने इसे पास से दिखाने की कोसिस की है फ्रेंट्स ये रियल में बहुत प्यारा लग रहा है तो अगर आपको ये पसंद आता है तो इसे आप इजली पर्चेस कर सकते हैं अगर पार्टी वेर आप कुछ अच्छा सा पानना चाहते हैं खास करके नाइट में तो ये बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा बनने के बाद से मैं इसके फूल लूप को आप सब के साथ सेयर करूँगी और इसकी कटिंग स्टिचिंग वीडियो बहुत जल्दाने वाली है तो अगर आपको इसकी कटिंग स्टिचिंग वीडियो देखनी है तो आप कमेंट में जरूर बताएए मैं इसकी कटिंग स्टिचिंग वीडियो लाने की कोशिस करूँगी आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से ओपन करके आप सब को दिखाया है इसका जो लाइनिंग का फेवरिक है ये भी बहुत अच्छे से इसमें दिया है बैक साइड इसका बिल्कुल प्लेन है आप देख सकते हैं और गेंजा फेवरिक ही है बैक साइड में भी और ये बिल्कुल प्लेन है इसमें cotton का lining आपना लगाएं इसमें जो lining दिया हुआ है वही लगाई है तो हलका सा signing जो होता है lining में जिसकी वज़े से इसका color और dark हो जाता है और ये खिलके भी बहुत अच्छे से आता है बनने के बाद से पाल बाद से आता है झाल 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 तो फिरेंट्स आज का ये हेबी सा पाटी यूएर सुट आपको कैसा लगा? कमेंट में जरूर बताईएगा और थोड़ा सा भी पसंद आए तो अपने फिरेंट्स को जरूर सेयर करिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटी को पुस कर लिजेगा ताके हर नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे